Hello, welcome back to my channel. मैं हूँ सूर्या और ये है हमारी एक छोटी सी trip जो हम Ayodhya गए थे, वो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो ये घर से निकलने के बाद थोड़ा चाय नाश्ता करके सीधा हम पहुँच गए हैं राजा के महल के सामने, जहाँ थी हमारी पार्किंग, यानी कि हमारा रथ वहाँ उतरा और सामने था राजा का महल। तो ये देखिए, फिर वहाँ से ई रिक्शा लेकर के हम पहुँच गए ये घाट पे, सरयू घाट। तो ये घाट जो है नया बनाया गया है, काफ़ी खूबसूरत है, आपको ज़रूर जाना चाहिए। ये मतलब वहाँ की वन ऑफ my favourite चीज़ थी जो देखने में मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ये मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि मैंने काफ़ी टाइम यहाँ पे स्पेंड किया और मेरे वीडियो में आपको ये काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। काफ़ी एंगल से मैंने शूट किया है, जूम करके, जूम से भी आपको मैं भी व्यू दिखाऊंगी। तो ये आप देख रहे हैं, अभी लोग कम जा पा रहे हैं ना, तो फिर साफ़ सुथरा है, अच्छा है। लेकिन एक प्रॉब्लम मुझे लगा कि अगर आप समर्स में जाते हैं तो यहाँ पे अभी पेड़ वगैरह नहीं है और पत्थर का काफ़ी काम हुआ है, तो बहुत गर्मी लगने वाली है आपको। तो मौसम देख के जाइएगा, ज़्यादा एंजॉय कर पाएंगे। भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा अभी नहीं थी, लेकिन आप देख रहे हैं कि लोग आ रहे हैं, फिर भी अभी आते हैं लोग। और ये देखिए, यहाँ से ये ऐसा रास्ता बनाया गया है नीचे जाने के लिए। तो फिर नीचे जाके भी हम आपको दिखाएंगे कि हम नीचे भी गए थे, ऐसा नहीं है कि पानी देख के हम वापस आ जाएंगे। तो जनवरी में गए थे, मौसम काफ़ी अच्छा था। तो पहले आप ये देख लीजिए अच्छे से, मुझे देखने में बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने अच्छे से मन भर के रिकॉर्ड किया है आपके लिए। बहुत अच्छा लग रहा था यार, ये व्यू यहाँ से बहुत अच्छा लग रहा था। आप जाएंगे तो आपको भी बहुत अच्छा लगा। और देखिए ये हम आ गए हैं डायरेक्ट घाट पे। तो ये सरयू जी का घाट है। रिवर जो है काफ़ी बड़ी है, वो पीछे मैंने पहली बार देखी थी, वो पीछे है। और ये यहाँ पर ऐसे काट के इतना यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, डैम सा बनाया गया, वहाँ से पानी इधर आता है नहाने के लिए। तो ये बहुत ज़्यादा गहरा नहीं है, बच्चे भी यहाँ पे मस्ती मज़े कर सकते हैं। देखिए कुछ लोग वहाँ पे भी मज़े कर रहे हैं, लेकिन हम लोग इधर मतलब साइड में रहते हैं। मैंने तो स्नान नहीं किया था, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे ने किया था, जिनको मैंने छुपा लिया है, दिखाया नहीं है, एक्चुअली नज़र लग जाती है, तो <laughs> मजाक कर रही हूँ। तो ये यहाँ पे इन लोग इन लोगों ने यहाँ पे नहाया। और ये देखिए प्राची आ गई हैं, प्राची भी हमारे साथ में गई थी। तो ये लोग प्राची रील्स बनवा रही हैं, पानी के साथ मज़े कर रही हैं। मैंने भी किया था, लेकिन वो इसमें नहीं है फ़िलहाल, मैंने कैमरा होल्ड कर रखा है, ब्लॉगर की जिम्मेदारियाँ। तो नहा धो करके पहुँच गए हैं Ayodhya की गलियों में। ये देखिए एक मंदिर हमारे सामने भी है। तो काम बहुत ज़्यादा चल रहा है अभी वहाँ पे, कंस्ट्रक्शन आप देख रहे हैं, सब कुछ टूटा फूटा है, तो काफ़ी चीज़ें तोड़ तोड़ के बनाई जा रही हैं। और तोड़ फोड़ के बीच से हम पहुँच गए हैं हनुमान जी के पास, हनुमानगढ़ी। ये देखिए अभी मैं आपको घुमा घुमा के अच्छे से दर्शन कराऊंगी, चिंता मत करिए। तो हनुमानगढ़ी में बहुत अच्छे दर्शन हुए हमें। और ये आप देख रहे हैं, ये टीका मैंने लगा रखा है, सीताराम, जय श्री राम। तो घुमा घुमा के मैंने आपको दर्शन करा दिए हैं, पीछे गद्दी के दर्शन करा दिए हैं। ये रहे रौनक जो सिंहासन पे बैठे हुए हैं, ये मेरे प्यारे से पति। तो फिर अब आपको दिखाते हैं हमारी टीम। और टीम कहाँ चली गई? चलिए कोई नहीं, आगे टीम आएगी तो दिखा दूंगी। ये रहा, ये पंडित जी ने बताया कि लंका का सोना है, तो इसको हम प्रणाम कर रहे हैं।
देखिए बाहर आ गए टीम का टाइम टाइम आ गया है। अब आपको टीम से मिलवाते हैं। वो देखिए पीछे ऑरेंज कलर का टी शर्ट पहन के हाथ में प्रसाद लिए भैया हमारी तरफ़ चलते आ रहे हैं और ये आ गए हम सीता महल। तो ये सीता जी का महल है, बहुत अच्छा लगा यार, बहुत अच्छा। मुझे यहाँ आके ऐसा लग रहा था, वाह, वही एकदम वृंदावन वाली फीलिंग आ रही थी ना, घाघरा पहन के जैसे लोग वहाँ पे नाचते रहते हैं, बिल्कुल वही फीलिंग आ रही थी। मतलब काश ये मेरा महल होता, बैल्कनीज में घूमती रहती मैं। लेकिन फिर मुझे याद है वेट, कुछ नहीं होता। अगर ये मेरा महल होता तो दो दिन घूमने के बाद तीसरे दिन मैं किसी कमरे में मोबाइल लिए पड़ी होती, किसी कोने में। तो हम बिल्कुल भी इस महल के लायक नहीं है, ये सीता जी के लिए ही था। तो चलिए ये देखिए सीता जी के चरण चरण थे वहाँ पे, उनको प्रणाम किया हमने। ये गदा देख रहे हैं रौनक के हाथ में, गदाधारी रौनक। तो ये गदा इसने वहीं से परचेज़ की थी, दो की थी, अपने पापा से बोला था कि दो होने चाहिए, फिर हम फाइट कैसे करेंगे। तो ये हमारे बहुत अच्छे से दर्शन हुए, बहुत मज़ा आया। वापस आ गए लखनऊ की तरफ। छब्बीस जनवरी का दिन था तो मैंने सोचा थोड़ी लाइटिंग्स भी आपके साथ में शेयर कर दूँ। लखनऊ बहुत खूबसूरत दिख रहा था, काफ़ी अच्छी लाइटिंग्स थी जैसे।